जैसे इंटरनेट का बहुत जाता इस्तिमाल करना, ठीक, पैट के टाइम को खराब करना, नेगेटिव थॉट्स को अपने दिमाग में लागे एकदम समय किल कर देते हो आप, आपका जो समय है जिसको आप यूज करना चाहिए आपको अपने अच्छे के लिए, और अभी जो आपका गोल है वो नीट है, तो नीट के लिए जो आपको समय यूज करना चाहिए उसको आप खराब कर देते हो, तो अगर आप समय को खराब करना कम कर दोगे तो समय बहुत मि करोगे तो अपने आप ही आपको time मिलेगा अच्छा कैसे overcome कर सकते सर आपने बता तो दिया कि हाँ time खराब करना कम कर देंगे तो हमें time मिलना चालू हो जाएगा है हम distraction को दूर कर देंगे negative thoughts को दूर कर देंगे लेकिन कैसे कर सकते वो चीज उसके लिए बहुत important है पहला point को क्या लिखा है make to do list daily आपको आज क्या करना है उसकी list सुबह सुबह तैयार हो जानी चाहिए या रात में आप तैयार कर सकते हो कि कल मुझे क्या करना है लेकिन दिन की शुरुआत्ट रेंडमली होनी चाहिए आप्की आप यही करते हो न दिन की शुरुआत्र रेंडमली करते हो एक दम ब्लैंक होते हो आप जब सुबह उठते हो लाई आपको यह नहीं पता रहेंगी तो उसके होने के चांसे कम समय में बढ़ जाएंगे कि आप उस चीज को कम समय में कर सकते हो और एक होता रेंडम ली चले जा रहे हो सुबह बड़े वड़िया चाय नासता हुआ और बस शुरू हो गए उसके बाद क्या करना पता नहीं तो आपको अपनी जिंदगी में अगर अच्छा करना है तो उसके लिए बहुत इंपर्टन हो था टू-डू लिस्ट और टू-डू लिस्ट जब आप बना रहे हो तो आपकी प्राइटी एकदम सैट होनी चाहिए लाइफ में क्या करना है अब प्राइटी सैट होने से क्या मतलब है यहां पर अभी आप आपके पास आपकी जिंदिगी में सिर्फ एक ही गोल है जो सामने दिख रहा है वो दिख रहा है नीट का 2023 नीट का एक पेपर है जो आपको अच्छे से देना है उसी के लिए हम सब तयारी कर रहे है उसी के लिए हम सब तयारी कर रहे है एना तो आपकी प्राइटी एकदम क होता ना कई लोग वीडियो गेम खेलने लगते हैं कई लोग प्यार मौबत पड़ा जाते हैं यह समय थोड़ी अभी आएगा उसका भी समय जब कॉलेज में जाओगे बहुत मौके मिलेंगे तारा काम करने के तो पहले पहुंचतो जाओ वहां तक वॉलेज में कदम रख लो फिर उसके वाद सबसेट होता है मामला ठीक है एक लियर आपको अपने एनिमीज के वारें पता होना चाहिए कई बार ऐसा होता है कि आपके आसपास का बातावरण ऐसा बन जाता है कि आपके दिमाज में इतना नेगटिव डाल देते हैं इतना नेगटिव डाल देते हैं लोग कि आपको पता ही चल पाता है कि यह मेरे बारे में सही सोच रहा है या बुरा सोच रहा है तो आपके आसपास के वादावरण को एक दम हेल्दी बनाके रखें नेगटिव लोगों को अप आप यहां पर आए हो तो एक अच्छा इंसान वनना आपको यहां पर तो हमेशा नेगिटिव लोगों को अपनी जिंदिगी से निकाल लें तभी आप इन सब डिस्ट्रेक्शन से दूर हो पाएंगे